Everyone, welcome to IndiaBuddy. आपका स्वागत है आपके अपने चैनल IndiaBuddy में। दोस्तों, आज जो हम चैप्टर देखने वाले हैं वो है ट्वेल्थ Maharashtra Board के Information Technology यानी IT का six chapter E commerce and E governance के बीच में। तो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं और इसको पूरा डिटेल में देखते हैं। सो दोस्तों, मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप टेक्स्ट बुक नहीं भी पढ़ते तभी भी आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आप पेपर में बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस वीडियो में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो अगर आप देखेंगे Maharashtra Board के जो बुक है उसमें ये सारे टॉपिक्स दिए गए हैं, उन्हीं टॉपिक को हम कवर करेंगे। मतलब आपको टेक्स्ट बुक पढ़ने की जरूरत नहीं, टेक्स्ट बुक का सारा इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सबसे पहली चीज है what do you mean by e commerce. आपको दो टर्म समझना होगा। कॉमर्स का मतलब होता है कि कोई भी चीज की खरीदारी या बेचना, मतलब अगर आप कोई सर्विस को खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं या कोई सामान खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं, उसको हम कॉमर्स कहते हैं। एंड अगर उसमें ई ऐड हो जाता है यानी इलेक्ट्रॉनिक टर्म ऐड हो जाता है, जो भी चीजें हो रही है वो इंटरनेट डिजिटल पे हो रही है, तो वो E Commerce बन जाता है। तो E Commerce का डेफिनेशन क्या बनेगा? E commerce can be broadly defined as the process of buying and selling of goods और services using an electronic medium such as internet. तो आप समझ सकते हैं जो भी बिजनेस हो रही है, जो भी कॉमर्स हो रहा है, बाइंग एंड सेलिंग, अगर वो इंटरनेट पे हो रहा है तो उसको हम E Commerce कहते हैं। और इसमें आपको बहुत सारी चीजें, आजकल जो भी चीज आप शॉपिंग करते हैं, अमेजॉन या फ्लिपकार्ट या मिंत्रा, जो भी आप प्लेटफॉर्म यूज करते हो सब E Commerce में ही आता है। तो ये हो गया E Commerce का डेफिनेशन। अब इंपॉर्टेंट चीज़ है कि E Commerce और ट्रेडिशनल कॉमर्स जो हम पहले करते थे, नेचुरल जो होता है, और E Commerce में क्या फ़र्क है। तो अगर आप देखेंगे यही तो एडवांटेजेस भी है जो E Commerce देता है। पहली चीज़ क्या है कि ये जो E Commerce होता है वो बेसिकली ऑनलाइन लेवल पे होता है, जबकि अगर आप ट्रेडिशनल का देखोगे तो वहाँ पे आपको मार्केट में जाना पड़ता था, लोगों से बात करना पड़ता था और फिर आपको खरीदना पड़ता था। E Commerce जो होता है वो ट्वेंटी फोर बाई सेवन होता है, मतलब ये आप कभी भी शॉपिंग कर सकते हो, जबकि ट्रेडिशनल मार्केट के लिए आपको स्पेसिफिक टाइम होती थी। आपको याद होगा आपके एरिया में कभी-कभी मार्केट लगता था तो आपको मालूम होता था पाँच से आठ के बीच में मार्केट होता है या शाम के वक्त मार्केट लगता है, तो वो एक फिक्स टाइम था, आप दोपहर या सुबह में जाके शॉपिंग नहीं कर सकते थे। तो E Commerce में वो चीज़ की प्रॉब्लम नहीं होती, ट्वेंटी फोर बाई सेवन चलता है। अगर आप देखेंगे E Commerce जो है वो स्क्रीन टू फेस इंटरफेस है, मतलब आप देख रहे हैं कि स्क्रीन के थ्रू आप वर्चुअली देखते हैं सामान, जबकि अगर आप ट्रेडिशनल कॉमर्स में देखते हैं वहां पे आप जाके एक्चुअल प्रोडक्ट को देख सकते थे, छू सकते थे, उसकी क्वालिटी को मेजर कर सकते थे। फोर्थ पॉइंट जो है वो है e commerce is global and has no physical limitation.
मतलब जो चीज़ आप ग्लोबली खरीद सकते हो। कल मुझे कोई चीज़ पसंद आई जो ऑस्ट्रेलिया में है, मैं उसको E Commerce के थ्रू खरीद सकता हूँ, जबकि ट्रेडिशनल मार्केट में मुझे उस चीज़ के बारे में मालूम ही नहीं पड़ता जब तक मैं ऑस्ट्रेलिया में नहीं जाता। जब मैं ऑस्ट्रेलिया में जाऊँगा, उसे देखूँगा, तभी मैं उसको खरीद पाता था। तो जो ग्लोबल वाला जो प्लेटफॉर्म था वो E Commerce आपको प्रोवाइड करता है। आप बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो इंडिया में नहीं बनते, लेकिन आप बाहर से भी उनको परचेस कर सकते हो E Commerce को यूज़ करके। E Commerce में जो पेमेंट का तरीका होता है वो बैंक ट्रांसफ़र होता है, क्रेडिट कार्ड होता है, ई वॉलेट इस्तेमाल किया जाता है, मोबाइल पेमेंट और बहुत सारे ऑनलाइन डिजिटल पेमेंट किए जाते हैं। जबकि ट्रेडिशनल के केस में खासकर अगर आप देखते हैं कैश इन्वॉल्व होता या कुछ बड़ा ट्रांजैक्शन होता तो आप चेक करते हैं, क्रेडिट कार्ड भी कभी-कभी आप इस्तेमाल कर लेते थे, लेकिन वहाँ पे हार्ड कैश ज़्यादा इस्तेमाल होता था, जबकि यहाँ पे डिजिटल इस्तेमाल होता है। E Commerce की जो डिलीवरी ऑफ गुड्स है उसको थोड़ा टाइम लगता है, मतलब आज मैंने कोई चीज़ को बुक किया तो वो तीन चार दिन के बाद ही आती है, जबकि ट्रेडिशनल के केस में क्या होता था, आपने तुरंत खरीदा वो आपके पास आ जाती थी। सो वहाँ पे ये एक E Commerce का ड्रॉबैक है। जबकि E Commerce का जो स्कोप है वो ग्लोबल है, आप ग्लोबल लेवल पे कुछ भी खरीद सकते हैं, जबकि ट्रेडिशनल में लोकल होगा। मान लीजिए मैं मुंबई में रहता हूँ तो मेरी जो शॉपिंग लिमिट रहेगी वो मुंबई में रहेगी, अनलेस अगर मैं कहीं बाहर जाके कहीं और से ना खरीदूँ। जबकि मैं E Commerce में मुंबई में रह के भी मैं बाहर की चीज़ें खरीद सकता हूँ। सो वो एक बेनिफिट आपको E Commerce देता है। तो ये था difference between traditional commerce and E commerce के बीच में। अब हम देखेंगे advantage of e commerce. E commerce के एडवांटेजेस क्या होती है। पहली चीज़ ग्लोबल स्कोप, मतलब यहाँ पे कोई मार्केट फिक्स नहीं है, आप कोई भी प्रोडक्ट कहीं का भी किसी भी कंपनी या किसी भी कंट्री का आप खरीद सकते हो। तो आप ग्लोबली पूरी तरीके से आपको एक्सपोजर मिलता है, आप कोई भी चीज़ देख सकते हो और उसको खरीद सकते हो। दूसरी चीज़ है कि ये इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन को सपोर्ट करता है, मतलब आप डेबिट कार्ड इस्तेमाल करते हो, क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करते हो, जो भी चीज़ें डिजिटली आप यूज़ करते हो। थर्ड चीज़ है ये आपको कॉस्ट सेविंग में मदद करता है E Commerce. आप कहेंगे कॉस्ट सेविंग में कैसे? अगर आप अमेजॉन पे जाते हो, फ्लिपकार्ट पे जाते हो, मिंत्रा पे जाते हो, मान लीजिए आप एक शर्ट खरीद रहे हो, सो आपको अलग-अलग वैरायटीज़ में दिखते हैं और साथ ही साथ आप कंपेयर कर सकते हो, जिसमें आपको सबसे ज़्यादा सस्ता वाला मिला आप वहाँ से खरीद सकते हो। तो ये हो गया आपको कॉस्ट सेविंग के केस में। एनी टाइम शॉपिंग आपको तो मालूम ही है और हमने डिस्कस भी किया, ये ट्वेंटी फोर बाई सेवन है। आप सुबह भी शॉपिंग कर सकते हो, रात को भी, आप कभी भी अमेजॉन की साइट को ओपन करो आप उसको यूज़ कर सकते हो। और ये थ्री सिक्सटी फाइव डेज, मतलब ये हमेशा चलता है। ये एक प्लेटफॉर्म है जो twenty four by seven into three sixty five days का रहता है। नो इंटर नो इंटरमीडिएटरीज, मतलब क्या हो गया कि आप डायरेक्ट कस्टमर जो होता है वो सीधा बायर से खरीद लेता है। जैसे आप शूज़ खरीदते हो वुडलैंड के शूज़ या कहीं पे भी, तो कभी-कभी होता क्या उसमें आप डायरेक्ट वुडलैंड कंपनी से ही ऑर्डर कर लेते हो, तो बीच के जो भी टर्म्स होते हैं या जो लोग होते हैं, ब्रोकर्स होते हैं, वो सब हट जाते हैं। तो इसलिए ये आपको कस्टमर के थ्रू, कस्टमर और बायर के बीच में भी डायरेक्ट रिलेशन देता है और साथ ही साथ कॉस्ट सेविंग में भी मदद करता है। जो इंटरमीडिएट स्टेज थे वो हट गए। एंड E Commerce का एक बहुत अच्छा यूजेस होता है आपके पब्लिक सर्विस में, जैसे आपके हेल्थ केयर, एजुकेशन में आजकल ऑनलाइन क्लासेस या ऑनलाइन डॉक्टर से आपको बात करना, ये सारी चीज़ें आप पब्लिक सर्विसेज E commerce के थ्रू कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके डिसएडवांटेजेस क्या है। डिसएडवांटेजेस अगर आप देखोगे, इसको हाई सेटअप कॉस्ट है। आपको E Commerce अगर एक नॉर्मल मार्केट लगाना है, आपको जो अपना सामान है उसको बेचना चालू करना है, जबकि E Commerce के केस में आपको सॉफ्टवेयर लगेंगे, हार्डवेयर लगेंगे, ट्रेनिंग लगेगा, वो लोग जो इस पूरे सिस्टम को संभालेंगे, तो उसको एक इनिशियल सेटअप कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है। फिर lack of physical presence, lack of physical presence का मतलब क्या होता है कि आपको वो चीज़ सामने दिख रही है ना ही आप उस दुकान वाले को जानते हो। आपने सुना होगा अक्सर अगर आप देखते हैं आपके ग्रैंडफादर या ग्रैंड मदर अक्सर कहते थे कि इस दुकान से जाके ले लो, ये तो अपनी दुकान है, अपने पहचान वाले, भरोसे वाले हैं, हम खरीद सकते हैं। तो वो चीज़ आपको ऑनलाइन में नहीं मिलता। आपको ये नहीं मालूम पड़ता कि जो सामने वाले से मैं प्रोडक्ट खरीद रहा हूँ वो प्रोडक्ट अच्छा मिलेगा कि नहीं, वो आदमी कैसा है जो वो प्रोडक्ट देने वाला है, सर्विस उसकी बराबर रहेगी कि नहीं, क्वालिटी उसकी अच्छी रहेगी कि नहीं, तो उस पर आपको भरोसा नहीं। तो लैक ऑफ फिजिकल प्रेजेंस नहीं है। साथ ही साथ आप सामान को भी नहीं देख सकते उसमें, आप पिक्चर्स में देख सकते हो, लेकिन आप बेसिकली फिजिकल में जब वो आपके पास डिलीवर होगा तभी आप उसको देख पाएंगे। सिक्योरिटी इशू भी एक है कि क्रेडिट कार्ड फ्रॉड्स बहुत सारी चीज़ें होती है और बहुत सारे आपके ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में ट्रांजैक्शंस में भी आपको बहुत सारे फ्रॉड्स होते हैं। Quality of good delivery, goods की जो डिलीवरी होती है उसमें एक प्रॉब्लम होता है कि जो गुड्स है उसकी क्वालिटी क्या है। मान लीजिए मेरे को लगा कि क्वालिटी बहुत अच्छी है और जब मैंने उसको खरीद के वो जब मेरे घर पे आया, डिलीवरी हुआ उसका, तब मैंने देखा उसकी क्वालिटी ख़राब निकल गई। तो ये भी एक इश्यू होता है E Commerce में, जबकि ट्रेडिशनल मार्केट में आप डायरेक्ट जाके उसकी क्वालिटी चेक कर सकते हो और फिर आप लेते हो। साथ ही साथ चेंज इन प्रोडक्ट, बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि उन्होंने कुछ और ख़रीदा था और डिलीवरी कुछ और हुई थी, तो ये भी एक इशू है E Commerce में। लेकिन अगर आप देखेंगे तो जो इसके एडवांटेजेस है वो बेसिकली इसके डिसएडवांटेजेस को ओवरकम कर सकते हैं कि इनिशियल सेटअप कॉस्ट जो है वो कंपनियां आजकल अफोर्ड कर पा रही है। लैक ऑफ फिजिकल प्रेजेंस, जैसे आपने ये जो ट्रस्ट वाली फैक्टर थी, ये बेसिकली अमेजॉन अब कहता है कि ये अपनी दुकान, तो वो ट्रस्ट वो बिल्ड कर रहे हैं। जैसे आप अमेजॉन प्राइम पे जाइए या फ्लिपकार्ट एश्योर्ड पे जाइए तो वो इस चीज़ को बेसिकली आपको सपोर्ट कर रहे हैं। सिक्योरिटी के लिए आजकल बहुत अच्छे नॉब्स आ गए हैं जो ये सारी चीज़ों के हैंडल करते हैं। क्वालिटी के लिए आपके पास कस्टमर केयर्स है जिसको आप अपने कंप्लेंट्स डाल सकते हो और आपको हमेशा वो उस चीज़ पे बेनिफिट करने की कोशिश करते हैं। सो ये एक चीज़ थी डिसएडवांटेजेस। तो अगर आपको एडवांटेज पूछा जाएगा तो आप ऐसे लिख सकते हैं, डिसएडवांटेज पूछा जाए तो ये सारे पॉइंट्स आप ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ E Commerce, मतलब ये जो कॉमर्स होता है, प्रोडक्ट बाय किया जाता है, सेल किया जाता है, किन के बीच में होता है, तो उसके हिसाब से ये चार कैटेगरी में डिवाइड होता है। पहला कैटेगरी है बिजनेस टू कस्टमर, मतलब आ एक बिजनेस है वो कस्टमर को बेच रहा है। जैसे आप फ्लिपकार्ट से कोई भी सामान खरीदते हैं, मैंने कोई शर्ट खरीदा रेमंड के लिए, रेमंड से, तो हो क्या गया, रेमंड वाला जो बिजनेस है उसने डायरेक्ट कस्टमर को उस चीज़ को बेच दिया। दूसरा होता है बिजनेस टू बिजनेस, जहाँ पे आपके जो एक छोटा बिजनेस वाला बड़े बिजनेस से कुछ प्रोडक्ट खरीद रहा है और वो उसको आगे भी बेचेगा। यहाँ पे बिजनेस का टर्म मतलब होता है कि वो एंड यूज़र नहीं है। अगर एंड यूज़र हो गया तो वो कस्टमर हो जाएगा, लेकिन ये एंड यूज़र नहीं, ये खरीद रहा है और ये आगे भी बेचना चाहता है। जैसे आपके टाटा नेटवर्क, जैसे अभी आप कहेंगे टाटा नेटवर्क कैसे हो गया, अगर आप देखेंगे टाटा स्काई जो होता है या कोई भी एयरटेल का या किसी का भी जो ये सारे केबल्स के सिस्टम्स होते हैं, जो डिश टीवीज होते हैं, वो क्या करते हैं, मेन ओनर से ये जो लोअर लेवल पे होते हैं, जैसे मान लीजिए मैं मुंबई में रहता हूँ और मैंने टाटा स्काई मेरे को लगाना है, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि मैं सीधा दिल्ली से टाटा वाले को फ़ोन करूँगा, नहीं, मैं बेसिकली किसी मुंबई के टाटा के जो सप्लायर उनसे बात करूँगा एंड वो मेरे घर पे टाटा स्काई लगा के जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे केस क्या होता है कि वो जो मुंबई का सप्लायर है वो खुद दिल्ली वाले से प्रोडक्ट खरीदता है, तो वो क्या हो गया, बिजनेस टू बिजनेस हो गया, लेकिन वो उसको इस्तेमाल नहीं करता, वो आगे भी बेचता है। फिर कस्टमर टू कस्टमर होता है कि कभी-कभी क्या होता है कि किसी ने उसको यूज़ किया एंड अब वो किसी और को देना चाहता है जो उसको यूज़ करे। तो जैसे ओ एल एक्स पे मैंने कोई बाइक खरीदी और मैंने उसको तीन चार साल चलाया और उसके बाद अब मैं बेचना चाहता, तो मैं भी कस्टमर था एंड जो उसको खरीदेगा वो भी कस्टमर है। तो ऐसे प्लेटफॉर्म में एग्जाम्पल में आपको ओ एल एक्स मिल जाते हैं। कभी-कभी होता है कस्टमर टू बिजनेस, जहाँ पे कस्टमर के थ्रू बिजनेस होता है, जैसे ब्लॉग्स। अब ब्लॉग्स ऐसे होते हैं कि मान लीजिए मैं कोई बहुत फेमस पर्सनालिटी हूँ एंड मुझको किसी ने कहा कि आप हमारे प्रोडक्ट को चेक कीजिए और उसके ऊपर ब्लॉग्स लिखिए। जैसे आप देखते होंगे यूट्यूब पे भी बहुत सारे वीडियोस आते हैं अनबॉक्सिंग, टेक्निकल्स के बहुत सारे आप देखते हो गुरुजीस एंड उससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो वो सब क्या करते हैं, वो बेसिकली प्रोडक्ट देखते हैं एंड उनके बारे में बताते हैं। तो होता क्या है, जो कस्टमर है जिसने एक्चुअल यूज़ किया वो बताता है कि ये कितना अच्छा फ़ोन है या कितनी अच्छी लैपटॉप है उसके हिसाब से, एंड फिर वही बेनिफिट आगे बिजनेस को मिलता है कि पब्लिक उनकी बात सुन के और खरीदता है। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, जो बिजनेस को पूरा स्ट्रक्चर चल रहा है वो कस्टमर के थ्रू चल रहा है और उसी के बेस पे बिजनेस बढ़ेगा। तो ब्लॉग्स हो गए और जो भी आपके जो अनबॉक्सिंग सिस्टम्स होते हैं, जो यूट्यूब पे आप वीडियो देखते हैं, वो सारे कस्टमर टू बिजनेस के कैटेगरी में आते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे E Commerce के ट्रेड साइकिल क्या होते हैं, कि E Commerce कैसे चलता है, पूरी इसकी साइकिल क्या है। तो अगर आप देखेंगे इसमें ना चार स्टेजेस होते हैं। पहला स्टेज है प्री सेल, दूसरा स्टेज है एग्जीक्यूशन, तीसरा स्टेज है सेटलमेंट एंड चौथा स्टेज है आफ्टर सेल। अब मैं बताऊंगा ये चार स्टेजेस होते क्या है। प्री सेल में होता क्या है कि आप जाके साइट पे चीज़ों को सर्च मारते हो, नेगोशिएट करते हो कि कोई कम प्राइस में मिल रहा है क्या कहीं पे, तो वो प्री सेल हो गया। मतलब आपने अभी तक चीज़ खरीदी नहीं, सिर्फ उसके बारे में आप सर्च मार रहे हो, उसके कॉस्ट और अगर वेंडर अवेलेबल है उससे आप बात भी कर सकते हो, प्राइस कम ज़्यादा कर सकते हो, तो आप निगोशिएट भी कर सकते हो। जैसे ओ एल एक्स पे मुझे कोई चीज़ खरीदना है तो मैं वेंडर से बात भी कर सकता हूँ। एग्जीक्यूशन के स्टेज में क्या होता है कि मैंने प्रोडक्ट को खरीद लिया एंड ऑर्डर देके एंड उसकी मैं डिलीवरी करवा रहा हूँ, मुझे वो पसंद आ गया और मैं उसको खरीद रहा हूँ। सेटलमेंट स्टेज में क्या होता है कि जो बिल पार्ट होता है, इनवॉइस का मतलब होता है बिल, कि अगर कोई बिल बन रहा है तो वो बिल मैं लूँगा और साथ ही साथ मैं उसका पेमेंट करूँगा। एंड लास्ट में होता है कि कभी कोई चीज़ पहुँच जाती है, जैसे मैंने एक फ्रिज खरीदा मान लीजिए अमेज़ॉन से ख़रीदा, तो उस केस में होगा क्या कि मैंने पहले सर्च मारा कि कहाँ पे ये फ्रिज अवेलेबल है और कितने कीमत में, और मेरे को सबसे सस्ता वाला मेरे को दिख गया। उसके बाद मैंने ऑर्डर प्लेस किया, ठीक है, तो सेकंड स्टेज पे आ गया। थर्ड स्टेज में क्या हो रहा है, वो मुझे बिल दे रहा है और साथ ही साथ मैं उसका पेमेंट कर दे रहा हूँ कि ये ये चीज़ें थी। एंड चौथे स्टेज में क्या होता है कि वो कहते हैं कि हम आपको वारंटी भी देंगे, आपको सर्विस करके देंगे, तो वो हो जाता है आफ्टर सेल वाला, मतलब वो वारंटी के केस में। सो आई होप आपको चारों स्टेज समझा है। प्री सेल मतलब आप पहले सर्च मार रहे हो, कीमत डिसाइड कर रहे हो, एग्जीक्यूशन में आप एक्चुअल ऑर्डर कर रहे हो और डिलीवरी का पार्ट, सेटलमेंट में आपका जो पेमेंट का पार्ट है वो सारी चीज़ें, अगर बिल इन्वॉल्व हो तो आप बिल भी ले लेंगे। एंड आफ्टर सेल में क्या है, वारंटी या गारंटी वाली जो भी टर्म्स होती है उनके ऊपर वर्किंग की जाती है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे मोड ऑफ पेमेंट। आप पेमेंट किस तरीके से कर सकते हैं, तो आपकी बुक में चार तरीके दिया गया है। पहला है क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड के बारे में आपको सबको मालूम है, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड दोनों चल जाएगा। फिर दूसरा है मोबाइल पेमेंट। मोबाइल पेमेंट जैसे आप गूगल पे करते हो या भीम ऐप इस्तेमाल करते हो उसके हिसाब से जो मोबाइल फ़ोन के थ्रू करते हो। तीसरा है आप कहते हैं बैंक ट्रांसफ़र। बैंक ट्रांसफ़र मतलब एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे चले जाते हैं, तो वो हो गया आपके बैंक ट्रांसफ़र। और तीसरा है आपका ई वॉलेट। ई वॉलेट जैसे आपका पेटीएम का वॉलेट हो गया, ये सारे ई वॉलेट्स के टर्म में आते हैं। तो ये चार तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं खासकर E Commerce के रूप में। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों, आपकी बुक में एक टर्म था EDI, जिसका मतलब होता है electronic data interchange. Electronic data interchange का सिंपल मीनिंग होता है कि जब कभी भी आप टर्म समझिए डेटा इंटरचेंज, मतलब आप डेटा एक दूसरे को इंटरचेंज कर रहे हो, लेकिन वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, मतलब मैं एक्चुअल पेपर नहीं दे रहा हूँ, मैं कुछ ईमेल लिख के दे रहा हूँ या उसके डॉक्यूमेंट को स्कैन करके दे रहा हूँ, ईमेल में अटैच करके दे रहा हूँ। तो ये जो सिस्टम होता है इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज। मतलब यहाँ पे मुझे कोई भी चीज़ बात करनी है, कोई किसी ने कहा कि आप अपना राशन कार्ड दीजिए, या आप कोई भी किसी एक सर्विस में मेरे को समझो मैं कोई हेल्थ सर्विस ले रहा हूँ गवर्नमेंट की, तो उसमें वो कहते हैं आप अपना आधार कार्ड को स्कैन कीजिए, पैन कार्ड को स्कैन कीजिए, तो वो मैं एक्चुअल देता नहीं, मैं उसका इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म उनको भेजता हूँ, मतलब उसकी फ़ोटो निकाल लेता हूँ, उसको अटैच करके ईमेल में भेज देता हूँ। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, डेटा तो इंटरचेंज हो रहा है लेकिन वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, जहाँ पे पेपर इन्वॉल्व नहीं है। तो ऐसे टर्म को हम बोलते हैं EDI। ये टर्म आपको याद रखनी चाहिए, मुझे इंपॉर्टेंट लगा इसलिए मैंने इसे ऐड कर दिया। नेक्स्ट हम बात करेंगे फॉर्म ऑफ E Commerce. वहाँ पे टाइप ऑफ E Commerce था जो बिजनेस कॉमर्स, बिजनेस या कस्टमर और वो सारे टर्म्स की, ये फॉर्म ऑफ E Commerce है, मतलब किस तरीके से E Commerce किया जाता है। पहला चीज़ है एम कॉमर्स। एम कॉमर्स मतलब मोबाइल कॉमर्स। आजकल आप देखोगे बहुत लोग मोबाइल से ही पूरा ट्रेड कर लेते हैं, उनको कोई भी चीज़ पसंद आती है वो लैपटॉप भी इस्तेमाल नहीं करते, वो सीधा मोबाइल से ही ओपन करते हैं, वहीं से पेमेंट कर देते हैं। दूसरी होती है सोशल कॉमर्स। सोशल कॉमर्स मतलब क्या होता है, सोशल मीडिया को आप इस्तेमाल करेंगे फॉर अ बिजनेस। जैसे आपको मालूम होगा OLX में अगर आप कोई चीज़ बेच रहे हैं तो उसमें एक नंबर आता है, फिर आप उनसे व्हाट्सएप पे बात करते हैं या ट्विटर या जो भी चीज़ें जिस टर्म में आपको बात करनी है आप उससे बात करके डील करते हैं। फेसबुक पे भी आप देखोगे बहुत सारे एड्स आते हैं सामान खरीदने के इसके, तो आप उनसे सोशल मीडिया इस्तेमाल करके आप करते हैं। तो ऐसे टाइप के जो E Commerce होते हैं उनको हम सोशल कॉमर्स कहते हैं। तो सिर्फ दो ही टाइप होता है, एम कॉमर्स या सोशल कॉमर्स।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, E Governance एक टर्म आता है। ये आपने खासकर सुना होगा, जब से मोदी गवर्नमेंट आया तब से E Governance का टर्म बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो गया। E Governance का सिंपल मीनिंग होता है कि आप गवर्नमेंट की जो भी फैसिलिटीज़ या सर्विस जो जो आपको लोगों को पहुंचानी थी उसको आप पहुंचाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक मीडियम इस्तेमाल कर रहे हो। मतलब जो चीज़ें पहले घर घर जाके होती थी अब वो बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू होती है। कि मतलब आप सोचिए, कभी-कभी ऐसा होता था कि आपको लाइट का बिल भरना होता था तो लाइट के बिल के लिए आपको लाइन लगाना पड़ता था, लेकिन आज लाइट के बिल पब्लिक मोबाइल से भी भर देता है। तो ये सब क्या हुआ, E Governance की फैसिलिटीज़ हुई कि गवर्नमेंट सर्विसेज को आपने इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में लाया। और ये क्यों लाया जाता है? ताकि चीज़ों को सिंपल कर दिया जाए, उनमें मॉरल लाया जाए, अकाउंटेबिलिटी लाया जाए, ट्रांसपेरेंसी लाया जाए कि जो भी चीज़ें हो रही है सब कुछ दिख रहा है सबके सामने। तो ये एक बेटर गवर्नमेंट स्कीम के लिए होता है ताकि चीज़ें फास्ट भी होती रहें। नेक्स्ट है E Governance का एडवांटेज क्या है। सबसे पहली चीज़ है रिड्यूस ऑफ करप्शन। सिंपल चीज़ है कि करप्शन को हटाने के लिए आप जो भी पेमेंट होगा सब ऑनलाइन होगा तो वो सारे रिकॉर्ड्स होते हैं। High trans trans transparency sorry so उसके लिए है। एंड दूसरी चीज़ है आपका इंक्रीज कन्वीनियंस के लिए है। फिर डायरेक्ट पार्टिसिपेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट्स है कि पब्लिक खुद करेंगे, reduction in overall cost and expanded reach of government, कि गवर्नमेंट कहीं पे भी पहुंच सके। जैसे अब आपको आपको मालूम होगा कि जब कभी भी किसी को कुछ कंप्लेन करनी होती है या कभी कोई कोई सुनता नहीं तो लोगों लोग ट्विटर पे जाके जो भी गवर्नमेंट या मिनिस्टर होता है उसको आप ट्वीट कर देते हो। तो इससे हुआ क्या कि कोई भी आदमी कहीं पे भी खड़ा है उसको गवर्नमेंट को अगर मुझे किसी दिल्ली के मिनिस्टर से बात करनी थी तो मैं उसको मुंबई में रह के भी ट्वीट कर सकता हूँ। ज़रूरी नहीं कि मुझे दिल्ली जाके उसको एक लेटर देना पड़ेगा कि ये ये मेरी कंप्लेन है। तो आप समझ सकते हो कि आजकल ये एक्सपांशन हो गया कि गवर्नमेंट कहीं तक भी पहुंच सकती है। सो ये सब हो गया एडवांटेज आपके E Governance के। टाइप ऑफ E Governance क्या है? अब सिंपल चीज़ है, एक तरफ गवर्नेंस गवर्नमेंट रहेगा और दूसरी तरफ आपके सिटीजन या बिजनेस रहेंगे। तो पहला टाइप है government to business, government to citizen sorry. तो इस केस में होता है कि गवर्नमेंट कोई भी फैसिलिटी जो सिटीजन को देता है वो बेसिकली E Governance मतलब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। तो जैसे मैं कह दूँ कि अगर किसी को अपने आधार कार्ड को चेंज करना है या उनके नाम गलत प्रिंट हो गए तो वो क्या करते हैं, वो बेसिकली पहले तो होता था सेंटर में जाना होता था, लेकिन अब पब्लिक क्या करता है कि घर से भी आप उस चीज़ को चेंज कर सकते हो। मतलब वो सारी फैसिलिटी गवर्नमेंट वाली सब सिटीजन को दे दी गई, एजुकेशन की, हेल्थ केयर की, जो भी चीज़ें सारी सिटीजन को मिल गई है E Commerce मतलब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। दूसरी चीज़ है गवर्नमेंट टू बिजनेस, मतलब बिजनेस के लिए। अब बिजनेस के लिए आप सोचेंगे बिजनेस को क्या जरूरत है, आपको मालूम होगा कि बहुत सारी जो इंडस्ट्रीज खुलती है, जो भी बिजनेस होते हैं उसमें बहुत सारे पेपर वर्क होते हैं जो उनको हर महीने गवर्नमेंट को जाके देने पड़ते हैं, या जीएसटी जैसे आ गया था जो पेमेंट करना होता है वो सारे गवर्नमेंट को बताना पड़ता है। तो अब वो सारी फैसिलिटीज़ आपको ई ई लेवल पे आ गया, तो आप इलेक्ट्रॉनिक इंटरनेट के थ्रू भी आप वो सारी चीज़ें भेज सकते हैं, जरूरी नहीं आपको फिजिकली वहाँ जाके प्रेजेंट होना चाहिए।
थर्ड होता है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट। कभी कभी ऐसा होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ इन्फॉर्मेशन देना है जो स्टेट गवर्नमेंट के लिए, तो उस केस में होता क्या है कि जो भी डॉक्यूमेंट्स है या जो भी सारी सर्विसेज है वो बेसिकली गवर्नमेंट दूसरे गवर्नमेंट को या इंटरनेशनल गवर्नमेंट के केस में भी है कि एक एक कंट्री के दूसरे कंट्री को भी वो बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में डेटा भेज देते हैं। एंड चौथी जो चीज़ है वो है गवर्नमेंट टू एम्प्लॉय, कि गवर्नमेंट अपने एम्प्लॉय, जो यहाँ पे एम्प्लॉय टर्म आ रहा है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए आ रहा है। कि मान लीजिए कि अगर मैं पुलिस में हूँ तो उस केस में क्या होगा, जो मेरी सैलरी आएगी या जो भी सारी फैसिलिटीज़, जो भी मेरे को कुछ लेटर्स आते हैं वो डायरेक्ट मुझे ई प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे, गवर्नमेंट के थ्रू आ जाएंगे। तो ये भी एक बेनिफिट होता है। सो ये चीज़ें, ये थे बेसिकली चार type of E commerce. Next हम बात करेंगे दोस्तों कि यहाँ पर सिक्योरिटी कैसे होती है, E Commerce में सिक्योरिटी कैसे होती है। तो सिक्योरिटी के लिए हमेशा एक टर्म इस्तेमाल किया जाता है, एनक्रिप्शन। एनक्रिप्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। एनक्रिप्शन का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को आप उसके फॉर्म को बदल के भेज दीजिए ताकि सामने वाले को पता ना चले कि इसका मीनिंग क्या है। मैं इसको बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगा। इसमें दो टाइप होते हैं, आपको सिर्फ टाइप के नाम दिए, सिमेट्रिक एंड असिमेट्रिक, ठीक है। तो जहाँ पे शेयर्ड सीक्रेट एनक्रिप्शन होता है, यहाँ पे पब्लिक की इस्तेमाल किया जाता है। इसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। इस केस में हो क्या रहा है, मान लीजिए आपके पास एक प्लेन टेक्स्ट है, उसको आपने एनक्रिप्ट करके कुछ दूसरे फॉर्म में बना दिया एंड फिर डिक्रिप्ट करते समय आप क्या करते हो, फिर से ओरिजिनल फॉर्म को लेके आते हो। इसका मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। मान लीजिए मुझे किसी को एबीसी भेजना था, तो मैं अगर एबीसी इंटरनेट पे भेजता हूँ और किसी ने उसको हैक करके वो मैसेज निकाल लिया तो उसको समझ में आ जाएगा कि मैं किसी व्यक्ति को एबीसी लिखना चाहता था। लेकिन अब मैंने क्या कर दिया, मैंने ए को वन कर दिया, बी को टू कर दिया एंड सी को थ्री कर दिया। मतलब क्या हुआ, मेरा एबीसी का टर्म एनक्रिप्ट होके अब कोड के फॉर्म में वन टू थ्री हो गया। अगर इंटरनेट के थ्रू ट्रांसफर जब हो रहा है, कोई उसको हैक करके निकाल भी लेता है तो उसको सिर्फ वन टू थ्री मिलेगा, जिसका मतलब वो नहीं समझ पाएगा। लेकिन जो डिक्रिप्शन होता है कि मतलब अगर एक्चुअल यूज़र के पास वो पहुंच गया जिसको मुझे भेजना था, तो उसको उल्टा भी करना पड़ेगा ना, नहीं तो क्या होगा, उसको भी वन टू थ्री मिलेगा। तो वो जो उल्टा करने वाला प्रोसेस होता है, जो कोड से एक्चुअल फॉर्म बनाना होता है, उसको हम डिक्रिप्शन बोलते हैं। तो वो भी वापस करता है एंड वो आपको ए बी सी के टर्म्स में मिल जाता है। तो ये था आपका एनक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन। होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि सिक्योरिटी में दो चीज़ और होती है, जैसे एक तो एनक्रिप्शन था, दूसरा था डिजिटल सिग्नल। ये सिग्नेचर, ये आपने अक्सर देखा होगा। इस केस में होता क्या कि किसी भी डॉक्यूमेंट के पीछे एक वाटरमार्क जैसा लग जाता है, जिसके कारण होता क्या है कि जब कभी भी कोई साइन करता है या वाटरमार्क की तरह, या अगर आप कोई चीज़ को साइन भी करते हो, डिजिटली साइन करते हो, आपको पेपर पे साइन नहीं करना, ऑटोमेटिक जनरेट करता है। तो ये सारी चीज़ें होती है कि ये एक प्रूफ दिखाता है कि हाँ ये जिस आदमी ने भेजा है ये उसी का फॉर्म है। तो ये होता है डिजिटल सिग्नल सिग्नेचर। एंड तीसरा जो टाइप होता है वो होता है डिजिटल सर्टिफिकेट। इस केस में होता है कि पासवर्ड इस्तेमाल किया जाता है, आप तब तक उस चीज़ को एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाओगे जब तक आपके पास पासवर्ड ना रहे। तो वो हो गया आपका डिजिटल सर्टिफिकेट।
सो, दोस्तों ये था बेसिकली आपके Maharashtra Board के ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के सिक्स चैप्टर जो E commerce and E governance का था। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। इस पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे जो आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड साथ ही साथ JEE, NEET और बाकी कोई भी एग्जाम के लिए आप कमेंट कीजिए, आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। सो दोस्तों thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।